नमस्कार दोस्तों, प्रैक्टिकल नॉलेज चैनल पे आपका हार्दिक अभिनंदन और स्वागत है। हम यहाँ पे banking, finance, property, government scheme और सब्सिडी और एजुकेशनल वीडियो लेकर लाएंगे। जो प्रैक्टिकल नॉलेज है वो हम आपको बताएंगे और कथनी और करनी में जो होने वाला फ़र्क है उसको जीरो करेंगे। हमारा आज का जो वीडियो है NSDL payment bank का CSP mini branch कैसे लें उसी पर आधारित है। जो NSDL payment bank है एक सरकारी बैंक है। इस, इसको हमने पिछले वीडियो में बताया है और समझाया है कि NSDL payment bank एक सरकारी बैंक है। आपको आरबीआई आरबीआई के वेबसाइट और एनपीसीआई के वेबसाइट पे ले कर दिखाया है कि कैसे लाइसेंस एग्रीमेंट और सब चीज़ें NSDL payment payment bank की हैं, जिसको आप हमारा पिछले वीडियो जो कि NSDL bank पर आधारित है उसको आप आई बटन पे पे जाकर देख सकते हैं अथवा NSDL payment bank का जो प्लेलिस्ट है उसमें जाकर हमारा वीडियो देख सकते हैं कि ये कैसे सरकारी बैंक है और क्या इसके डिटेल्स हैं, बैंक के बारे में सारी जानकारी ले सकते हैं। जैसा कि NSDL को RBI ने मैंडेट किया है उत्तर प्रदेश के पचहत्तर में से छियालीस ज़िलों में बैंक BC अपॉइंट करने के लिए, जिसमें आप पहले आओ पहले पाओ के आधार पर निश्चित पिन कोड और लोकेशन पे मिनी ब्रांच ले सकते हैं। अगर आप पूरी जानकारी के बाद मिनी ब्रांच लेना चाहते हैं तो कृपया हमें स्क्रीन पे दिए गए इस नंबर पे संपर्क करें। जो पहले आओ पहले पाओ के आधार पर उत्तर प्रदेश में निश्चित पिन कोड और पे लोकेशन पे मिनी ब्रांच दिया जाएगा, उसके लिए सबसे पहली जो ज़रूरत है कि आप जिस लोकेशन पे मिनी ब्रांच लेना चाहते हैं वहाँ पे उस लोकेशन पे उस पिन कोड पे दूसरा कोई पहले से बैंक आईडी न लिया हो, नहीं तो सिस्टम आप अप्लाई करेंगे, सब कुछ करेंगे, जब आप उस पिन कोड को के अगेंस्ट में अप्लाई करेंगे तो वो आपका फॉर्म रिजेक्ट हो जाएगा। अतः पहले आपको अपने जो भी जैसे हम हैं, हमसे आप डिसाइड करेंगे कि चेक करवाएंगे कि उस पिन कोड पे वो कोई मिनी ब्रांच खोला है या नहीं खोला है, उस वो वेकेशन वो जो प्लेस है वो लोकेशन है, पिन कोड आपका स्पेस खाली है या नहीं खाली है। हम यहाँ पे मिर्ज़ापुर ज़िले में जो मैंडेट हैं जहाँ पे मिनी ब्रांच खोलना है उसको दिखाए हैं। जो मिर्ज़ापुर नगर पालिका परिषद है वहाँ पे तीन ब्रांच खोला जाएगा, चुनार नगर पालिका परिषद है वहाँ पे एक, अरौरा नगर पालिका परिषद में एक, कछुआ में नगर पालिका परिषद में एक ब्रांच खोला जाएगा, मझवा नगर मझवा में जो लोकेशन है वो पिन कोड पे पाँच ब्लॉक पाँच मिनी ब्रांच खोले जाएंगे, गोगांव में पाँच ब्रांच खोले जाएंगे, रायपुरा में एक ब्रांच खोले जाएंगे। इस प्रकार मिर्ज़ापुर में टोटल तैंतीस मिनी ब्रांच खोले जाएंगे। अतः इस अपॉर्चुनिटी को जितना जल्दी से जल्दी आप ले सकते हैं, उसका ये फ़ायदा उठाइए। नहीं तो आ, अगर आप लेट करेंगे तो हो सकता है आपके पहले कोई उस ब्रांच पे भले वर्क नहीं कर रहा हो, लेकिन उसने अगर बैंक आईडी ले लिया है तो आप उस बैंक उस बैंक का उस लोकेशन पे आईडी नहीं ले सकते हैं। सो प्लीज़ जितना जल्दी हो जल्दी उस बैंक की आईडी लें। जो N S D L payment bank का मिनी ब्रांच लेने का जो तरीका है उसमें सबसे पहले जो बिजनेस प्रपोजल एग्रीमेंट है एन एस डी एल द्वारा, उसकी तीन प्रति है, जिसमें हम से एक प्रति का जो कमीशन है वो हम आपको दिखा रहे हैं। आ, जो कमीशन स्ट्रक्चर है उसका ज़्यादा डिटेल देखने के लिए आप हमारा पिछला वीडियो देख सकते हैं, उसमें हमको काफ़ी डिटेल से कवर किया है कि कितना कमीशन है पर डे और पर मंथ कितना मिलेगा। आपको इसको एग्रीमेंट को साइन करना पड़ेगा। उसके बाद आपको तीन पेज का जो बिजनेस कॉरेस्पॉन्डेंट का टर्म कंडीशन वाला पेज है उसको साइन करना पड़ेगा। उसमें आपको एक फ़ोटो पेस्ट करना पड़ेगा। उसमें जो जो अप्लीकेंट है वो सारी detail PAN card, Aadhaar card, mobile number, address mention करेगा और उसको साइन करेगा। उसके बाद एक स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन पेज आपको, जिसमें आपको अपना बैंक अकाउंट डिटेल देना है, आईएफएससी कोड देना है, ब्रांच नाम देना देना है और उस पर साइन करना है। ये स्टैंडिंग इंस्ट्रक्शन आपके जो कमीशन बनेगा, वो जो पे आउट बनेगा, उसमें आप कभी भी ब्रांच आपके अकाउंट में पैसा डाल सकता है, ये आप उसको परमिशन देंगे। उसके बाद जो रिक्वायर्ड डॉक्यूमेंट है वो सेल्फ अटेस्टेड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए, पैन कार्ड होना चाहिए, बैंक की पासबुक होना चाहिए या चेकबुक होना चाहिए, और जिस एड्रेस पे आप मिनी बैंक ब्रांच खोलना चाहते हैं उस का एक आपके पास एड्रेस प्रूफ होना चाहिए। आप वो खतौनी है, इलेक्ट्रिसिटी बिल हो या फिर और भी अगर आप जहाँ पे रेंट पे लेकर के मिनी ब्रांच खोलना चाहते हैं वहाँ का आपके पास लैंडलॉर्ड का एक एग्रीमेंट होना चाहिए, तब वहाँ पे आपको मेन बैंक का मिनी ब्रांच उस लोकेशन पे आपका पास होगा। उसके बाद जो उसके बाद N S D L payment bank आपको एक चालू खाता खोलेगी, जिसका जो चालू खाता खोलेगी उसका आप अकाउंट अकाउंट नंबर यहाँ देख सकते हैं, कस्टमर आईडी ये है, आईएफएससी कोड ये है और किस डेट को ओपन हुआ है वो देख सकते हैं। आपको कितना अवेलेबल बैलेंस है वो आपको यहाँ पे देख सकते हैं। जो आपको एन एस डी एल द्वारा आपको एक चालू खाता खोला जाएगा, आप उसको प्ले स्टोर से N S D L Jifi app download करके उस आप खुद चेक कर सकते हैं कि आपका अकाउंट डिटेल क्या है। जो N S D L Jifi app है, मोबाइल नंबर डालकर पासवर्ड करके उसमें अपना पिन सेट करेंगे। उसके बाद उस करंट अकाउंट में आप दस रुपये सौ रुपये डाल करके ये चेक कर सकते हैं कि वो अकाउंट कितना फ्रिक्वेंटली काम कर रहा है। जब आप किसी बैंक से पैसा ट्रांसफ़र करेंगे तो तुरंत उस पैसे अकाउंट में आपको पैसा क्रेडिट हो जाएगा और वो पैसा आप किसी को भेज करके चेक भी कर चेक कर सकते हैं। कोई भी आपको नेफ्ट, R T G S, I M P S.
में कोई भी चार्ज नहीं कटता है। उसके बाद आप उसमें पाँच हज़ार रुपये डालेंगे, जो N S D L payment bank है वो आपकी परमिशन से आपको बैंक बी सी ये या मिनी ब्रांच की आईडी देने के लिए वो आपके अकाउंट से काट लेगा फेयरली। और आपको जैसा कि मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि आपको एक आईडी मिलेगी पाँच हज़ार रुपये में और तीन तीन बैनर मिलेंगे। उसके बाद एक हफ्ते के अंदर जो आपके पास जो शॉप है, जो स्पेस है जहाँ पे आप मिनी ब्रांच खोलना चाहते हैं, उसके लिए आपको मिनी ब्रांच, उसके लिए बैनर की साइज़ देना होगा। बैनर की जो साइज़ है वो कस्टमाइज है, वो आपको ऑफिशियली मेल करना होगा कि हमको इस साइज़ का बैनर चाहिएगा, तो कंपनी उस साइज़ का बैनर आपको कस्टमाइज़ करके देगी। ये फ्लेक्सिबिलिटी है। उसके बाद बैनर मिलने के बाद आपको एक फिंगरप्रिंट सेंस करने के लिए मार्फो या मंत्रा डिवाइस ओपन मार्केट से खरीदना पड़ेगा। आप मार्फो मंत्रा के डिवाइस जानते ही पंद्रह सौ या उनतीस सौ रुपये का ओपन मार्केट में अवेलेबल है। उसके बाद इस मार्फो या मंत्रा डिवाइस को आप अपने स्मार्टफोन से कनेक्ट करके बैंकिंग सर्विस अपने सभी कस्टमर को दे सकते हैं। इसमें अभी स्टार्टिंग में लैपटॉप को नेसेसरी नहीं किया गया है। अगर आप अपने स्मार्टफोन से ही बैंकिंग सर्विस अब अपने कस्टमर को देना सक दे सकते हैं। इसमें कोई ज़रूरी नहीं है कि आपको स्टार्टिंग में लैपटॉप से ही काम करना है। उसके बाद हम आपसे कहेंगे please join us to empower our rural और remote area with digital banking and cash. Please contact mini bank branch के लिए एन एस डी सी एल के मिनी बैंक बैंक ब्रांच के लेने के लिए हमें इस नंबर पे व्हाट्सअप करें या इस कॉन्टैक्ट नंबर पे फ़ोन करें। और हमारा जो नेक्स्ट वीडियो है, जो N S D C L या फिर अदर जो पेमेंट बैंक है, चाहे वो फिनो हो, चाहे इंडिया पोस्ट payment bank हो, उस पर जो आपको जो चार्जेस करते हैं या फिर जो लिमिटेशन है उस पर आधारित है। तो हमारा चैनल लाइक और सब्सक्राइब करिए ताकि आपको जो हमारी नेक्स्ट लेटेस्ट वीडियो हो वो तुरंत मिले। Thank you, thank you for your kind attention and watch my video.